सरकारी कर्मचारियों के छुट्टी के नियमों को लेकर कार्मिक विभाग का ताज़ा नोटिफिकेशन। दोस्तों 18 मई 2023 को कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग के द्वारा सरकारी कर्मचारियों की छुट्टियों के नियमों में कुछ बदलाव किए गए हैं और इसको लेकर एक असाधारण गजट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। कर, सरकारी कर्मचारियों के लिए यह नोटिफिकेशन इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये जारी किया गया है सरकारी कर्मचारियों की छुट्टियों को लेकर। तो video को आप लास्ट तक जरूर देखें, जानकारी पसंद आए तो video को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ। इसके अलावा video के डिस्क्रिप्शन में कुछ महत्वपूर्ण बुक्स का लिस्ट भी दिया गया है, आप उन्हें ज़रूर चेक करें। और इस आदेश की कॉपी आप हमारी website government employees corner dot in से प्राप्त करें, जिसका लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए जान लेते हैं कि क्या है ये गजट नोटिफिकेशन। तो इन नियमों का संक्षिप्त नाम केंद्रीय सिविल सेवाएं छुट्टी संशोधन नियम 2003 है और ये राजपत्र में उनके प्रशासन प्रकाशन की तारीख से प्रवृत्त होंगे, यानी कि 18 मई 2023 से ये नए नियम लागू हो चुके हैं। तो यहाँ पर अब जो CCS leave rules 1972 है उसके रूल नंबर 43 ए ए में कुछ बदलाव यहाँ पर किए गए हैं और इसके अलावा 14 सॉरी 43 बी में भी कुछ बदलाव यहाँ पर किए गए हैं। तो दोनों नियमों के बारे में यहाँ पर जान लेते हैं कि अब किस तरीके से कर्मचारियों के लिए ये नए नियम लागू रहेंगे। तो यहाँ पर कहा गया कि कोई पुरुष कर्मचारी जिसमें अप्रेंटिस भी शामिल हैं, जिसके दो से कम जीवित बच्चे हों, यदि वो दत्तक ग्रहण स्वीकार करने से पूर्व पोषक देखरेख करने या एक वर्ष से कम उम्र के बच्चे को वैध रूप से दत्तक लेने पर यथास्थिति दत्तक स्वीकार करने से पूर्व पोषक देखरेख करने या वैध रूप से दत्तक लेने की तारीख तारीख से छः माह की अवधि के भीतर पंद्रह दिन की अवधि के लिए पैतृक छुट्टी प्रदान की जाएगी। यानी कि अब ऐसे सरकारी कर्मचारी जो कि पुरुष हैं और वो किसी एक साल से छोटे बच्चे को गोद लेते हैं या फिर उसकी देखभाल की जिम्मेदारी लेते हैं, तो ऐसे कर्मचारियों को अब पहले गोद लेने से छः महीने के भीतर पंद्रह दिन का paternity लीव यानी कि पैतृत्व अवकाश दिया जाएगा। तो ये पहला नियम। और उसके बाद में दूसरे नियम यहाँ पर कहा गया है कि जो 43 ख है उसमें कि महिला सरकारी कर्मचारी जिसके दो से कम जीवित बच्चे हैं, दत्तक ग्रहण से पूर्व पोषण देखरेख स्वीकार करने या एक वर्ष से कम उम्र के बच्चे को वैध रूप से गोद लेने पर सक्षम प्राधिकारी द्वारा यथास्थिति दत्तक पूर्व पोषण देखरेख या विधि पूर्ण दत्तक में बच्चे को स्वीकार करने के उपरांत के तुरंत पश्चात 180 दिन की अवधि के लिए छुट्टी प्रदान की जा सकेंगी। तो अब यहाँ पर किसी महिला सरकारी कर्मचारी के द्वारा किसी एक साल से कम बच्चे को गोद लिए जाने पर और वो गोद जो है वो आधिकारिक रूप से वैलिड होना चाहिए, तो उस कंडीशन में वो सरकारी महिला कर्मचारी को 180 दिन की छुट्टी दी जाएंगी, जो कि नॉर्मली मैटरनिटी लीव होती हैं। तो अब महिला सरकारी कर्मचारी को किसी बच्चे को गोद लेने पर भी 180 दिन की मैटरनिटी लीव दी जाएंगी। लेकिन ये जो दोनों नियम है ये उन मामलों में वैलिड रहेगा जहां पर सरकारी कर्मचारी के दो से कम जीवित बच्चे हैं, यानी कि एक जीवित बच्चा है और वो दूसरा बच्चा गोद ले लेता है, तो ऐसे मामलों में सरकारी कर्मचारी को और जहाँ पर है paternity leave दी जाएंगी और महिला सरकारी कर्मचारी को मैटरनिटी लीव दी जाएंगी। और यहाँ पर आगे कुछ कंडीशन भी बताई गई हैं कि ऐसे मामलों में जहाँ किसी बच्चे के विधिपूर्ण दत्तक द्वारा दत्तक पूर्व पोषण देखरेख का पालन नहीं किया जाता है, तो पहले से ही ली गई छुट्टी को किसी महिला सरकारी कर्मचारी के खाते में उपलब्ध किसी अन्य प्रकार की छुट्टी से काट लिया जाएगा। यानी कि यदि वो देखभाल नहीं करता है, चाहे सरकारी कर्मचारी हो, पुरुष हो या फिर महिला, यदि वो देखभाल नहीं करते हैं तो जो उनको लीव यहाँ पर दी गई है paternity leave और मैटरनिटी लीव, उसे कैंसिल कर दिया जाएगा और इसकी जगह पर अन्य जो छुट्टियाँ उसके अकाउंट में हैं उनसे छुट्टियाँ काटी जाएंगी। तो ये महत्वपूर्ण नियम सरकारी कर्मचारियों के लिए, जैसे कि आपको पहले बताया, इस गजट नोटिफिकेशन की कॉपी आप हमारी website government employees corner dot in से प्राप्त करें, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।